राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 24 अप्रैल का विचार। भारतीय जीवन प्रणाली ही सर्वश्रेष्ठ। साधु सम्मेलन प्रतिवर्ष होता है। इस कारण भारतीय संस्कृति के भिन्न भिन्न पहलुओं पर विचार होता है। संसार में रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति सोचता है कि किस प्रकार जीवन में शांति आए और श्रेष्ठत्व का अनुभव करता हुआ वह आदर्श जीवन निर्माण करे। इसी कामना को लेकर समाज की रचना होती है और राज्यों के निर्माण के प्रयत्न होते हैं। आज विश्व में भारतीय विचार प्रणाली के अतिरिक्त दो विचारधाराएं और दिखाई पड़ती है। एक तो पश्चिम का प्रजातंत्रवाद है, जिसका प्रतिनिधित्व अमेरिका और पश्चिमी यूरोप के देश करते हैं। दुर्भाग्य से भारत भी इसी ओर जाता दिखाई देता है। दूसरा गुट रूस तथा पूर्वी यूरोप से लेकर प्रशांत महासागर तक के उन देशों का है जो अपने को साम्यवादी कहते हैं। अमेरिकी गुट ने तो अर्थ और संचय की प्रणाली को प्रोत्साहन दिया है, जिसमें प्रत्येक व्यक्ति दूसरे से स्पर्धा करता हुआ दिखाई देता है। ऐसी विषमता को देखकर प्रजातंत्रवाद के विरुद्ध साम्यवाद खड़ा है, परंतु मानव के विकास के लिए उनके पास कोई योजना और कल्पना नहीं है। दोनों गुट विश्व में शांति सम्मेलन करते हैं और विश्व बंधुत्व की घोषणा करते हैं, परंतु उसके पीछे केवल अपना प्रभुत्व प्रस्थापित करने की अभिलाषा ही दिखलाई देती है। अणुशक्ति का प्रयोग करके दोनों मानवता को नष्ट करने के लिए उद्यत हैं। महाभारत में अर्जुन ने पाशुपात पाशुपत अस्त्र होते हुए भी उसका प्रयोग नहीं किया था, क्योंकि वह मानवता का नाश नहीं चाहता था। उसने यह सोचकर उसका प्रयोग नहीं किया कि उसके कारण आठ वर्ष तक अकाल पड़ेगा। यह भारतीय जीवन प्रणाली का आदर्श है। अपनी संस्कृति का प्रतीक भगवा यज्ञ की ज्वालाओं को प्रकट करता हुआ हमारा जीता जागता और बोलता हुआ आदर्श है। उसी का संदेश घर घर पहुंचाने वाली यह साधु मंडली है।
हमें अपने व्यवहार में अपरिग्रह वृत्ति निर्माण करने की आवश्यकता है। दुर्बल समाज भी एक बार फिर से श्रेष्ठत्व का अनुभव कर सके, उसके पराक्रम के आगे दुष्ट ठहर न सके, ऐसा समाज जीवन आत्मीयता की भावना से हमें निर्माण करना होगा। परंतु इस भावना को लेकर कि मैं इस धन का स्वामी नहीं हूँ, यह तो परमात्मा के द्वारा मुझे अपने समाज के लिए मिला है, इसका उपयोग मैं समाज के लिए करूँगा, यह धारणा लेकर प्रत्येक के जीवन में आत्मीयता का भाव भरने हेतु हम साधु मंडली का मार्गदर्शन प्राप्त करना अपना उद्देश्य समझते हैं। शुद्धशीलता चरित्रता की पवित्रता की खान, शुद्धशीलता चरित्रता की पवित्रता की खान, अभय वीरता शौर्य धीरता संयम शांति निधान, अभय वीरता शौर्य धीरता संयम शांति निधान, संयम शांति निधान। भारत माता की जय। वंदे मातरम।